हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं आज जो है सो ये वीडियो जो है सो थोड़ा सा लंबा होने वाला है और अगर अगर आप लोग के पास दो से तीन मिनट नहीं है तो आप अभी ही इस वीडियो को स्किप कर दीजिए। कुछ स्टूडेंट्स लोग का कहना था कि Fundamental Anylsis और फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग स्टॉक आप बताइए, तो दो स्टॉक लेकर के आया हूँ। पहला स्टॉक जो है सो, और ये दोनों स्टॉक जो है सो हमारे प्राइम मिनिस्टर जी जो बोले हैं सड़सठ बिलियन डॉलर जो खर्च होगा उसी से रिलेटेड है, Gas से रिलेटेड है और power sector से रिलेटेड है। और मैं लास्ट में एक बहुत अच्छा न्यूज़ दूंगा, वो आप लोग लास्ट तक जो है सो वीडियो सुनिएगा तभी पता चलेगा। पहला जो स्टॉक है वो लार्ज कैप का है और इसका जो पीई है वो दस से भी नीचे है, लगभग आठ के आस, साढ़े सात के आसपास इसका पीई है। और जो है सो बीस से पीई जो अगर रहता है कंपनी का बहुत अच्छा माना जाता है। और बुक वैल्यू इसका दो सौ छियालीस रुपया का है और अभी ये जो ट्रेड कर रहा है दो सौ तिहत्तर रुपया में ट्रेड कर रहा है। इसका मतलब ये बुक वैल्यू, बुक वैल्यू के ही आसपास मिल रहा है। तो आप, और दूसरा इसका डिविडेंड भी बहुत अच्छा है, डिविडेंड यील्ड जो है सो लगभग सवा चार परसेंट के आसपास का है। और मैं बता दूं कि दो हज़ार बीस सितंबर में तेरह हज़ार आठ सौ करोड़ रुपया के आसपास इसका प्रॉफिट हुआ था, जो दो हज़ार तेईस सितंबर में बढ़ करके अट्ठाईस हज़ार दो सौ पचपन करोड़ रुपया हो गया है। तो इसी से हम लोग और आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस सेक्टर में कितना ज़बरदस्त काम हो रहा है। और इसके पास रिजर्व है तीन लाख करोड़ रुपया के आसपास। और इस स्टॉक का नाम है ONGC, जो मैंने पहले भी दो सौ बीस रुपया में दिया था। और ठीक है, दूसरा स्टॉक जो है वो मिड कैप है और इसमें जो है सो ये अभी अपने हाई लेवल से डिस्काउंट में मिल रहा है चार सौ चालीस रुपया में। इसका हाई जो था सो पाँच सौ सत्तर रुपया का था और इसका जो पीई है वो अट्ठारह के आसपास है और बुक वैल्यू जो है इसका एक सौ पंद्रह रुपया। ये थोड़ा सा आपको अभी महंगा लग रहा है, लेकिन इसको गिरावट में थोड़ा सा खरीदा जा सकता है। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन ये बीस प्लस का है। इसका ऑपरेटिंग प्रॉफिट मतलब ये हुआ कि सौ रुपया का अगर सामान बेचती है तो बीस रुपया ये कमाती है, बीस रुपया से ज़्यादा कमाती है, ठीक है। और इसका प्रमोटर होल्डिंग जो है सो पैंतालीस परसेंट का है, एफ आई जो का होल्डिंग जो है सो अट्ठारह परसेंट का है और डी आई का जो होल्डिंग है वो तेईस परसेंट का है। और इस स्टॉक का नाम है IGL, Indraprastha, Indraprastha Gas नाम से आप सर्च कीजिएगा तो आपको मिल जाएगा IGL। और जो मैं न्यूज़ बताने जा, जा रहा हूँ वो न्यूज़ ये है कि एनटीपीसी और ONGC दोनों मिल करके जो है सो ग्रीन रिन्यूएबल एनर्जी और ग्रीन सेक्टर में, ग्रीन एनर्जी सेक्टर में, स्टोरेज सेक्टर में काम करने जा रही है। दोनों आपस में साइन कर चुकी है। तो इससे भी ये पता चलता है कि ONGC में कितना ज़बरदस्त जो है सो आने वाले समय में मूवमेंट हो सकता है। और ये दोनों स्टॉक मैं आने वाले दो सालों के लिए दे रहा हूँ, जो यहाँ से आपको अस्सी से नब्बे परसेंट का रिटर्न दे सकता है। हो सकता है यहाँ से ये डबल भी हो जाए।
तो चलिए आप बताइएगा कि ये जो एनालिसिस है आप लोगों को कैसा लगा। अगर आप लोग इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और कमेंट करते हैं तो मैं हर सप्ताह आप लोग से प्रॉमिस करता हूँ कि दो स्टॉक बताऊँगा Fundamental Anylsis करके। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good night.